देखो, अगर आपने nios में दसवीं क्लास में या बारहवीं क्लास में न्यू admission लिया है और अगर आपको अभी तक बुक्स आपके घर पर नहीं आया है या फिर आप अपने स्टडी सेंटर गए थे वहाँ से भी अगर आपको बुक्स अभी तक नहीं मिला है तो उस केस में आप क्या कर सकते हो, क्या आप लोग nios जहाँ पर आप लोग के लिए बुक्स प्रिंट करती है वहाँ पर जाकर डायरेक्टली यहाँ पे बुक्स कलेक्ट कर सकते हो कि नहीं कलेक्ट कर सकते हो। और अगर आप जा सकते हो तो एड्रेस क्या है, कहाँ पर nios आप लोग के लिए बुक्स को प्रिंट करती है और कहाँ से आप लोग के घर पर भेजती है बुक्स को और कहाँ पर कहाँ से आप लोग के स्टडी सेंटर पे भेजती है। तो इस वीडियो में हम डिटेल में समझेंगे ये चीज़। एक पॉइंट तो ये है। दूसरा देखो, काफ़ी सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो अक्टूबर नवंबर एग्जामिनेशन फ़ीस को पे किए हैं और उनका पेमेंट फंस गया है। जैसे कि अगर मैं आपको दिखाऊं, काफ़ी सारे स्टूडेंट्स मुझे कमेंट किए हैं और काफ़ी सारे स्टूडेंट्स ने इंस्टाग्राम पे कांटेक्ट भी किया है कि सर हमने आपके लिंक से, जो मैंने लिंक आपको प्रोवाइड कर रखा है एग्जामिनेशन फ़ीस को पे करने का, उस लिंक से हमने पेमेंट किया है और हमारा पेमेंट फंस गया है। काफ़ी सारे ऐसे स्टूडेंट्स बोल रहे हैं कि आपकी वजह से फंसा है, आप हमें पैसे दो। तो देखो, अगर आपका पेमेंट फंस गया है तो उस केस में आपको क्या करना है, कैसे आप लोग को रिफंड मिलेगा, इस वीडियो में हम बात करेंगे। तीसरा पॉइंट यहाँ पर हम लेने वाले हैं कि रीचेकिंग और रिवैल्यूएशन का रिजल्ट कब तक आएगा, इस वीडियो में हम बात करेंगे। और रीचेकिंग रिवैल्यूएशन के लिए जिन स्टूडेंट्स ने अप्लाई कर रखा है, क्या वो अक्टूबर नवंबर 2023 सेशन के एग्ज़ाम के फ़ीस के लिए मतलब भर सकते हैं कि नहीं भर सकते हैं, इस वीडियो में हम जानेंगे। तो सबसे पहला पॉइंट यहाँ पर हम ले लेते हैं कि जिन स्टूडेंट्स ने admission लिया है न्यू और जिनको अभी तक बुक्स नहीं मिला है, घर पर भी नहीं आया है, उनको स्टडी सेंटर से भी नहीं मिला है, तो उस केस में वो क्या कर सकते हैं, कहाँ से अपनी बुक्स को लेकर लेने जा सकते हैं और कैसे जाएंगे, ये चीज़ें यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ। तो देखो, जहाँ पर आप लोग के लिए nios से बुक्स को मतलब कि प्रिंट करवाती है, छपवाती है और उसके बाद वहाँ से भेजती है, उसका एड्रेस यहाँ पर आप देख लो। ये देखो, ये एड्रेस है, ये आप देखोगे एड्रेस में आपको रीड करके बता देता हूँ। Material distribution unit, national institute of open schooling, central warehousing corporation, Mohan Nagar, Sahibabad 1, Ghaziabad, Uttar Pradesh. ये पूरा एड्रेस है। अब देखो, जो दिल्ली में रहते हैं या इस एड्रेस के नियर बाई में रहते हैं, जैसे कि हरियाणा हो गया, गुड़गांव हो गया, ठीक है, पंजाब हो गया, ये जो नियर बाई में रहते हैं यहाँ से मतलब ये अपना कलेक्ट कर सकते हैं आके। कुछ मतलब ये उत्तर प्रदेश के स्टेट भी हो गए। तो अगर आप देखो, अगर आपको ये आपके नियर बाई में पड़ता है तो यहाँ पर आप लोग डायरेक्ट जाकर अपनी बुक्स को कलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। और यहीं से आप लोग के लिए देखो, जितनी भी बुक्स होती है यहीं पर आप लोग की प्रिंट होती है और यहीं से आप लोग के घर पर जाती है और यहीं से आप लोग की बुक जो है आपके स्टडी सेंटर जाती है। तो आप लोग देख लो कि अगर आपको डायरेक्ट बुक चाहिए तो उस केस में ये एड्रेस दिया गया है, इस एड्रेस पर विजिट करना होगा आपको अगर आपको डायरेक्ट बुक कलेक्ट करनी है, अगर आपको बुक्स नहीं मिली है तो। तो इस एड्रेस पर आपको विजिट करना होगा। क्या लेके आपको फ़ीस रिसिप्ट जरूर लेके जाना है, admission फ़ीस रिसिप्ट जो होता है वो आपको लेके जाना है, आपको बुक्स वहाँ से मिल जाएंगे, ठीक है। और देखो, मैं आपको बताऊँ कि इस एड्रेस पर जाने के लिए आपको अगर आपको देखो नियर बाई में है तो ही जाना, और नहीं है तो उस केस में एक सजेशन और देता हूँ कि आप लोग मार्केट से बॉय कर लेना। बाई चांस देखो आप 400-500 किलोमीटर दूर रहते हो इस एड्रेस से और सोच रहे हो कि इस एड्रेस पर जाकर बुक्स ले, तो वो आप लोग के लिए बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आप देखोगे तो बुक्स की जो प्राइस है 200 से लेकर 300 के आसपास में है, और यही बुक्स अगर आप मान लो 400-500 किलोमीटर से दूर आते हो तो आपको ये कम से कम 700-800 की एक बुक पड़ जाएगी। तो आप चाहो तो इससे अच्छा अगर आपका दूर है घर, यानी कि ये एड्रेस आपसे दूर है, काफ़ी ज़्यादा दूर है, तो उस केस में अपने मार्केट से ही nios की बुक्स को परचेज़ कर सकते हो या ऑनलाइन भी मार्क से मंगा सकते हो, ठीक है। ये सब लिंकें मैंने आपको प्रोवाइड करी है और आप लोग देख सकते हो। हालांकि कुछ नहीं मिलता है तो उस केस में मुझे इंस्टाग्राम पे आपको कॉन्टैक्ट करना है, मैं आपको हेल्प कर दूंगा। तो बुक्स का ये एड्रेस है जहाँ पर आप लोग के लिए nios बुक्स आपको प्रिंट करती है और जहाँ से आप लोग की बुक्स को भेजती है वो एड्रेस है। अब देखो यहाँ पर अक्टूबर नवंबर में ना काफ़ी सारे स्टूडेंट्स ने एग्जामिनेशन फ़ीस को भरा था, ठीक है। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के पैसे फंस गए हैं, वो रिफ़ंड कैसे मिलेंगे सबसे पहले ये समझ लो। तो सबसे पहले आप ये समझो कि जो मैंने आपको लिंक प्रोवाइड कर रखा है एग्जामिनेशन फ़ीस को पे करने का, वो लिंक मेरा नहीं है, ठीक है। मेरा कोई भी लिंक है ही नहीं, मेरा कोई वेबसाइट है ही नहीं। अगर आप देखो कोई कहता आपका कि ये task is helping का वेबसाइट है, इस पर पेमेंट कर दो, तो मत करना, क्योंकि मेरा कोई वेबसाइट है ही नहीं और ना ही मैंने कोई लिंक यहाँ पे बना रखा है कि इस पर पेमेंट करो मेरे पास आ जाएगा मैं nios को कर दूंगा, ऐसा कोई लिंक मेरे पास है ही नहीं। अब देखो जो अक्टूबर नवंबर 2023 सेशन के एग्ज़ाम के लिए जो रजिस्ट्रेशन का लिंक जो मैंने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा हूँ वो ये वाला लिंक है, ठीक है। ये देखोगे इस पर हमने क्लिक किया और ये जो आपको लिंक मिलेगा ना, ये देखो ऐसा ही मिल रहा होगा आपको। ये जो लिंक है ये मेरा नहीं है, ये nios का ऑफिशियल लिंक है। काफ़ी सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं, देखो मैं नाम नहीं लूँगा, एक स्टूडेंट्स की वजह से काफ़ी सारे स्टूडेंट्स यहाँ पे रह जाएंगे। देखो काफ़ी सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो कमेंट कर रहे थे, सिर्फ एक ही स्टूडेंट्स है, काफ़ी सारे नहीं हैं। एक स्टूडेंट्स है जिन्होंने मुझे कमेंट किया था और कह रहे थे कि सर हमने आपके वेबसाइट से पेमेंट करा है, हमारा पेमेंट फंस गया है, हमारे साथ फ्रॉड हुआ है, हमारे को पैसा दो वापस। अब मान लो भाई आप पेमेंट कर रहे हो, ठीक है, मुझसे पूछ के कर रहे हो या मुझे मुझे दिए हो आपने पेमेंट करने के लिए कि आप कर दो सर, तो उस केस में आप देखो मुझसे कैसे क्लेम कर रहे हो कि आपका वेबसाइट है। देखो सबसे पहले दिमाग में बैठा लो, ये वेबसाइट जो है मेरा नहीं है, ये वेबसाइट nios का ऑफिशियल वेबसाइट है। चाहो तो आप लोग किसी से भी पूछ सकते हो जाकर, जो भी मतलब हायर लेवल पे बैठे हुए हैं या जो भी मतलब अथॉरिटी है, जो भी nios के लिए वीडियो बनाते हैं, उनसे पूछ सकते हो क्या ये लिंक ऑफिशियल है कि नहीं है, ठीक है। ये पूछ लेना किसी से भी आप लोग जाके कि ये जो लिंक आपको मैंने दिया है एग्जामिनेशन फ़ीस को पे करने का, ये लिंक मैंने आपको क्यों दिया है मैं आपको समझाता हूँ। देखो काफ़ी सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनके डैशबोर्ड में अक्टूबर नवंबर 2023 सेशन के एग्जामिनेशन फ़ीस को पे करने का लिंक नहीं है, तो उनके लिए डायरेक्ट लिंक दिया था कि वो अपना रोल नंबर डाल के सबमिट पे क्लिक करके अपना एग्जामिनेशन फ़ीस को भर सकते हैं। तो सबसे पहले आप ये समझो, देखो यहाँ पर नोटिफिकेशन लगा हुआ है, ये मेरा नहीं है, ये nios का है, ठीक है। और ये जो पूरा लिंक है ना ये मेरा नहीं है, ये जो एग्जामिनेशन फ़ीस के पे करने का जो आप लिंक अभी देख रहे हो ये मेरा नहीं है।
जो आप लोग मुझसे कह रहे हो, कुछ ही स्टूडेंट्स हैं जो बोल रहे थे कि आपकी वजह से हमारा फ्रॉड हुआ है, हमें पैसा वापस दो। भाई देखो, पेमेंट जब आप करते हो ना तो आप ध्यान रखा करो, ठीक है। बहुत ही पोलाइटली समझा रहा हूँ, काफ़ी सारे जो यूट्यूबर होते हैं इतना नहीं सहते हैं। आपने देखो कमेंट किया मुझे कि मेरा पेमेंट फंस गया है, आप ये बोलते हैं कि सर मेरा पेमेंट फंस गया है, आप किसी तरीके से हमारे दिलवाने की कोशिश करो। आप ये क्लेम कर रहे हो कि नहीं आपके तो तेरे वजह से मेरा पैसा फंसा है, तू वापस दे मुझे। तो भाई इस चीज़ को आप ध्यान रखो कि ये जो लिंक है ना ये मेरा नहीं है, ये nios का ऑफिशियल लिंक है, किसी से भी पता कर लेना, आपको पता चल जाएगा। और देखो पेमेंट करते समय आप ध्यान रखा करो, ठीक है। हालांकि देखो मेरा गाइड करना काम है, पेमेंट करते समय ध्यान रखा करो कि पेमेंट जब आप लोग का पेटीएम से कट जाता है उसके बैक आना नहीं होता है। जो वेबसाइट आप लोग के लिए होता है उस वेबसाइट पे जाकर आपको एक मिनट, दो मिनट, तीन मिनट वेट करना होता है। ये चीज़ मैंने आपको बताया है और वहाँ पर आपको वेट करना ही पड़ता है। अब बाई चांस देखो आपको, अब मैं फिर बोलूँगा आपको बुरा लगेगा, आप देखो यार करते क्या हो, पेटीएम से पेमेंट कट गया, आप समझते हो कि पेमेंट हमारा हो गया, लेकिन ऐसा नहीं होता है। पेमेंट कंफर्म करने के लिए ना उसी वेबसाइट पे हमें अगेन आना होता है जिस वेबसाइट से हम पेमेंट कर रहे हैं, यानी कि इस वेबसाइट पे पेमेंट कट होने के बाद भी। और यहाँ पर आकर आपको एक मिनट दो मिनट यहाँ पे कंफर्म है कि वेट करना ही पड़ता है। आप बाई चांस देखो अपने आप को हीरोपंती दिखाओगे, आप रिफ्रेश करोगे, आप समझोगे कि वहाँ से तो कट गया, पेमेंट गया, ऐसे नहीं समझना है। और देखो ये सब छोड़ो, मैंने आपको बोल दिया सो बोल दिया। अब देख लो रिफ़ंड आपको कैसे मिलेगा, सबसे पहले ये समझ लो। तो अभी जो आपने पेमेंट किया है ना वो nios को गया नहीं है, ठीक है। जो आपने पेमेंट किया है, अगर आपका मान लो कि आपका पेमेंट आपके पेटीएम से कट गया है या यूपीआई से कट गया है और आप यहाँ पे आपका पेमेंट शो नहीं हो रहा, फेल दिखा रहा है, तो आप ये मान के चलो कि आप लोग का पेमेंट जो है वो सर्वर पर अटका पड़ा है, ठीक है, यानी कि बैंक के सर्वर पर ही अटका पड़ा है, ट्रैवल कर रहा है, और अभी वो nios को मतलब पेमेंट नहीं हुआ है। अगर nios को पेमेंट हो जाता है तो उस केस में आप लोग की पेमेंट जो है वापस आपको मिल जाती, या आप लोग का स्टेटस एक से दो दिन में कंफर्म हो जाता पेमेंट का। लेकिन ऐसा नहीं है। ये देखो आपको करना क्या होगा, रिफ़ंड के लिए अप्लाई करना होगा किसको, बैंक को। बाई चांस देखो अगर आपको बैंक बोलता है ना कि मतलब हमारे यहाँ से तो कट गया है, हम नहीं जानते, आप उनसे सीधा बोलो कि भाई आपके हमारे अकाउंट से पैसे कटे हैं लेकिन nios को मतलब ट्रांसफ़र नहीं हुए, वो सर्वर पर ही है, और सर्वर पर जो पैसा फंसा होता है उसकी ज़िम्मेदारी भी आपकी जो बैंक होती है उसी की होती है, वही आपको पैसा वापस ला के देते हैं सर्वर से, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान रखना। और जो एरर अभी चल रहा है, देखो मैंने आपको पहले ही बोला था लास्ट मोमेंट पे पेमेंट करोगे तो एरर मिलेगा आपको। बीस तारीख को आप पेमेंट कर रहे हो, लास्ट डेट है, उस दिन पेमेंट कर रहे हो और एरर नहीं मिलेगा आपको, ऐसा आपको नहीं सोचना है, मैंने आपको बहुत पहले बोला था। और अभी अगर आप पेमेंट कर रहे हो तो ध्यान रखना कि पेमेंट करते समय आपको पेशेंस रखना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। किसी का मैसेज आ रहा है, आप विंडो यहाँ पे बंद करके जा रहे हो तो उसमें पेमेंट थोड़ी ना होगा भाई। मैसेज के चक्कर में आप अपना पेमेंट फेल कर रहे हो और उसके बाद मुझसे क्लेम कर रहे हो कि तू पैसा दे मुझे, ऐसा नहीं करना है आपको। अब यहाँ पर हम बात कर चुके हैं रिफ़ंड कैसे मिलेगा। आप बैंक जाओ, बैंक को कंप्लेन करो, उनको अच्छे से समझाओ, रेफरेंस नंबर लेके जाओ और उनसे बोलो कि अभी पेमेंट नहीं गया है, ठीक है, nios को गया ही नहीं है। अगर nios को पेमेंट जाता तो वो एक दो दिन में वो कंफर्म कर लेते, लेकिन नहीं गया है, वो सर्वर पर ही है और सर्वर पर से पैसा वापस लाना भी बैंक का ही काम है, ठीक है। आप उनसे कॉन्टैक्ट करो और जो बैंक के मैनेजर होते हैं उनसे जाकर कांटेक्ट करो, अथॉरिटी से बात मत करो, बैंक के मैनेजर से जाके बात करो, वो आपको समझाएंगे, ठीक है। रिफ़ंड के लिए ना आपको मैं बताऊं तो एक बार मेरा भी ऐसे ही फंसा था, तो उस केस में हुआ क्या ना हुआ क्या ना था कि मैंने एक बहुत मेल वगैरह किए थे और मेल वगैरह करने के बाद जो हायर लेवल के अथॉरिटी होते हैं ना, उन्होंने मुझे कांटेक्ट किया था और कहा था कि आप ऐसे ऐसे करो। उसमें देखो एक एफिडेविट बनता है, ठीक है, सौ रुपये वाला एफिडेविट बनता है, पचास रुपये वाला, और उससे आप लोग का पेमेंट जो है रिफ़ंड मिल जाता है। तो देखो अगर आप अच्छे से पूछोगे तो मैं आपको सब चीज़ बताऊंगा, रिफ़ंड भी आपको कैसे मिलेंगे ये भी चीज़ मैं आपको समझाऊंगा। और अगर आप दादागिरी करोगे तो उस केस में आप लोग के लिए मेरे पास कोई जवाब नहीं है, आप लोग फिर कहीं भी जा सकते हो, आपकी इच्छा है। रिजल्ट की बात कर लेते हैं कि रीचेकिंग रिवेल्यूएशन का रिजल्ट कब तक आने वाला है। तो देखो रिजल्ट के लिए तो टाइम आप लोग का हो गया है, लेकिन अभी देखो नौ तारीख को यहाँ पे क्लोज हुआ था रीचेकिंग रिवेल्यूएशन का ये फॉर्म, और आज आप लोग के हो चुके हैं बाईस जुलाई, यानी कि यहाँ पर आप मान के चलोगे तो आप लोग का नौ से लेके बाईस यानी कि ग्यारह दिन हो चुका है और पंद्रह दिन कम से कम बोला गया है। पंद्रह दिनों में आप लोग के रिजल्ट यहाँ पे अपडेट होने की संभावना है। देखो रिजल्ट जब भी अपडेट होगा मैं आपको चैनल के थ्रू इन्फॉर्म करूँगा ही। बाकी देखो अगर आपने रीचेकिंग रिवेल्यूएशन के लिए अप्लाई कर रखे हो और अगर आप ये पूछ रहे हो कि हम अक्टूबर नवंबर एग्जाम के लिए फ़ीस भरे कि नहीं भरे, तो मेरा सिंपल सा आंसर है, अगर आपको कॉन्फिडेंट है कि आपके मार्क्स बढ़ेंगे, आप पास हो जाओगे तो वेट करो, कॉन्फिडेंस नहीं है तो अपना एग्जामिनेशन फ़ीस को भर लो, ठीक है, बेहतर होगा, आपके पास ऑप्शन यही है। और देखो कुछ और क्वेश्चन है आपके मन में तो कमेंट कर सकते हो, बाकी मिलेंगे अगले वीडियो में, ठीक है।